आपका स्वागत है आज हम करेंगे क्लास 9 की वर्सिट नंबर 66 और ये है रचनात मकलिखन तो इससे पहले एक छोटी सी सूचना मैं आपको बता देता हूं कि हमारे चैनल पर पिछले 2-3 दिनों से वीडियो डालने की अनिमियत अता हूई है ये चल रही साधीों के सीजन के वजह से हूई है क्योंकि अभी रिलेशन में और घर में भी साधी होने के वज़े से कुछ वीडियो हम नहीं डाल पाए हैं जिसके वज़े से आप से छमा प्रार्थी हैं और चलिए अब से आपकी सारे वीडियो टाइम पर अभलेबल होंगी और आपको मिलती रहेंगी इसलिए आप चैनल पर हमारे साथ बने रहें तो चलिए सुरू करते हैं आज की वर्षिट और आज की वर्षिट है 66 इस वर्षिट में हम लोग रचनात्मक लेखन के तहते संबाद लेखन को सीखेंगे तो पहले हम यह जान लेते हैं कि संबाद क्या है उसके बाद हम इस पराधारित संबाद को ल सबसे ससक्त उदाहरन नाटक है अपने नाटक पढ़ा होगा नाटक संबाद लेखन की ही एक तरीका है और संबाद लिख लिख कर ही नाटक लिखा जाता है उतने बड़े नाटक को बना जाता है संबाद से अभी प्राय है दो या दो से अधिक लोगों के बीच बात चीत सं उनके बीच बादचित और संबाद दी गई परिस्थिती के इर्दगिर्द संचिप्त और आकरसक वाक्यों में लिखा जाता है। नीचे तस्वीरों में दिये गए लोगों का नाम लिखते हुए नाम आप अपना भी रख सकते हैं और चाहे आप कोई नाम दे सकते हो और दरसाई गई परिस्थिती के अमसार संबाद लिखे। सबसे पहली परिस्थिती में देखिए यहां दो महिला बात कर रही हैं और ये दोनों रास्ते के विखे में बात कर रही हैं। रास्ते पर भीण के विखे में लिख सकते हैं या फिर कुछ ऐसा प्रतित हो रहा है जैसे धूंद हो, कुरा हो, मौसम ठंधा हो तो इसके भी लिव बात्चित कर सकते हैं। या फिर कुरोना के वज़े से रास्ते पर कम लोग आ जा रहे हैं। इस पर भी आप कुछ भी अपना एक विखे बना सकते हैं और उस विखे के अमसार आप अपने संबाद को लिख सकते हैं। और दूसरा और टास्क है ये दूसरा संबाद लेखन का जिसमें की दो महिलाएं मौह पर मास्क लगाए हुए हैं। और एक दूसरे की बीचे गया पे भी है आप देख लीजे दूरी भी है। इस दूरी के साथ ही दोनों बात कर रही हैं। तो आप इसको कोरोना से संबंधित बातचीत भी मान सकते हैं। या फिर अधरवाज कोई भी बातचीत आप इनके बीचे इमेजिन करके सोच करके लिख सकते हैं। दिमाग में एक इमेज बना लीजी और उसके बाद लिखना। शुरू कर दीजे। और संबाद के लिए सबसे अच्छा ये होगा कि आप किसी इन दोनों परिस्थितियों में किसी एक पातर में खुद को देखिए। कि जब ये दो पातर हैं तो कोई एक पातर अगर आप खुद बन जाएंगे तो संबाद खुद बखुद आपके मन में आने लगेंगे और बहुत ही अच्छा संबाद बन जाएगा। चलिए सुरू करते हैं आज का संबाद लेखन। यहां प्रथम चित्र के अनुसार दो महिलाओं के बीचे बाहर के मौसम को लेकर हुई संबाद है। फिर आज इतनी ठंड है कि बाजार जाने का मन ही नहीं करेगा मैंने देखा है सडकों पर लोग बहुत कम है तो रेखा बोलती है हाँ पर सबजियां तो खरीद नहीं है अब ठंड पड़े या गर्मी हो सबजी क्या आवसकता तो प्रति दिन होती है इसे खरिदनी है काजल कहती है यह तो रोज की आवसकता है इसे कैसे टाल सकते हैं रेखा कहती है तभी तो इतनी ठंड में भी मुझे जाना पड़ेगा मतलब सब्जी लाने रेखा को जाना ही पड़ेगा और फिर काजल अब रेखा को हिदायत देती है गर्म कपड़े पहन ल तो इस तरह से दो औरतों के बीच हमने संबाद लिखा पहले संबाद अब दूसरा देखते हैं दूसरा है कि दूसरे चित्र की अनुसार दो महिलाओं के बीच कोरोना वायरस संबंदित वाचित हो रही है यहां दो महिलाओं है एक प्रेमा है दूसरी आसा है तो प्रेमा आसा से कहती है जानती हो आजकल कोरोना कप्र को फिर से बढ़ने लगा है आसा बोलती है हाँ मैंने भी टीवी पर देखा है दिल्ली में कोरोना के किसेच बढ़ते जा रहे हैं प्रेमा बोलती है इसलिए अब हमें और सतर्क रहना पड़ेगा आसा कहती है अब बिना मास्क के हमें बाजार नहीं जाना चाहिए तो प्रेमा बोलती है समाजिक दूरी भी हमें बना कर रखनी चाहिए तभी हम कोरोना के खिलाफ लड़ाई लड़ पाएंगे और अपने देश से जल्द ही भागा देंगे मैं तो कहीं नहीं जाती हूँ महीन हाँ अब बाहर कम ही निकलेंगे और अगर जाना भी पड़े तो पूरी सावधानी के साथ ही जाएंगे तो बच्चो ये थी आपके वर्षिट के अनुसार दोनों संबाद और दोनों संबाद काफी अच्छे थे और बहुत सौट में हमने बहुत कम में में इसे लिख भी द पास्क भी कम्प्लीट होते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वर्षिट में थैंक्यू